16 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को इस दुनिया को अलविदा कहने वाले नुसरत फ़तेह अली खान के निधन के करीब 27 साल बाद 20 सितंबर को उनका नया एल्बम लॉन्च होने वाला है। इस एल्बम का नाम है लॉस्ट। इस एल्बम को chain of light Peter Gabriel के रियल वर्ल्ड रिकॉर्ड से निकाला गया है। भले ही नुसरत फ़तेह अली खान पाकिस्तान में रहे, उनके चाहने वालों ने ज़मीन पर खींची मुल्क की लकीरों को नहीं माना। उनकी आवाज़ देश दुनिया के हर कोने में पहुँची। आज उनकी पुण्यतिथि पर पढ़िए नुसरत फ़तेह अली खान के बारे में। नुसरत फ़तेह अली खान का जन्म 13 अक्टूबर 1948 को लायलपुर, फैसलाबाद, पाकिस्तान में हुआ था। उनकी गायकी में सूफीज्म का असर था। जब नुसरत फ़तेह अली खान सुर साधते थे तो मानो मौजूद श्रोता उनके साथ किसी मुराकबा समाधि में पहुँच जाते थे। नुसरत फ़तेह अली खान नाम का मतलब है सफलता का मार्ग। Nusrat the voice of faith किताब में नुसरत फ़तेह अली खान के नाम रखे जाने का जिक्र है। उनके पिता फ़तेह अली खान मशहूर कव्वाल थे। पहले उनका नाम परवेज़ फ़तेह अली खान रखा गया। संगीत से जुड़ी कई मशहूर शख्सियतों ने परवेज़ की पैदाइश की खुशी में आयोजित समारोह में शिरकत की। जिक्र है कि एक दफ़ा एक सूफी संत पीर गुलाम गौस समदानी ने बच्चे का नाम पूछा तो फ़तेह अली खान ने बताया, परवेज़। फिर क्या था, सूफी संत ने नाम तुरंत बदलने की सलाह दी और एक सुझाव दिया, नुसरत फ़तेह अली खान। बस यहीं से परवेज़ का नाम नुसरत फ़तेह अली खान हो गया। कई मीडिया रिपोर्ट्स में जिक्र है कि नुसरत फ़तेह अली खान के पूर्वज अफगानिस्तान से जलंधर, भारत आए थे। जब देश का बंटवारा हुआ तो परिवार ने फैसलाबाद जाना चुना। संगीत घराने से जुड़े नुसरत फ़तेह अली को बचपन से ही गाने की ट्रेनिंग मिली। उनके परिवार का संगीत से नाता करीब करीब 600 साल पुराना था। पिता ने बचपन में सुर की बारीकी से परिचित कराया। नुसरत फ़तेह अली रियाज करते रहे। चाचा सलामत अली खान ने कव्वाली की ट्रेनिंग दी। वह धीरे धीरे अपने फन में माहिर होते चले गए। ब्रिटानिका वेबसाइट के मुताबिक 1964 में नुसरत फ़तेह अली खान के पिता गुजर गए। फिर नुसरत फ़तेह अली ने चाचा मुबारक अली खान के साथ कार्यक्रमों में शिरकत करनी शुरू की। ये सिलसिला कुछ सालों तक बदस्तूर जारी रहा। वो साल 1971 था जब नुसरत फ़तेह अली खान हजरत दादागंज बख्श के उर्स में गा रहे थे। यहाँ से नुसरत फ़तेह अली खान को ऐसी प्रसिद्धि मिली कि समूची दुनिया उनकी मुरीद हुए बिना नहीं रह सकी। उन्नीस सौ पिचासी में उन्होंने यूनाइटेड किंगडम में एक संगीत कार्यक्रम की प्रस्तुति दी। जल्द ही यूरोप में भी कार्यक्रम आयोजित होने लगे। नुसरत फ़तेह अली खान ने पहली बार उन्नीस सौ नवासी में संयुक्त राज्य अमेरिका का दौरा किया। उन्होंने नब्बे के दशक में कई फिल्मों में योगदान दिया। लोकप्रिय संगीतकार पीटर गैब्रियल ने अपने world of music arts and dance festival और रियल वर्ल्ड रिकॉर्ड्स लेबल पर रिकॉर्डिंग के जरिए नुसरत फ़तेह अली खान को वर्ल्ड म्यूजिक का सुपरस्टार बनने में मदद की। नुसरत फ़तेह अली खान का bollywood से भी खासा लगाव रहा। उन्नीस सौ सत्तानवे में आई फिल्म और प्यार हो गया में नुसरत फ़तेह की आवाज़ में कोई जाने कोई न जाने गाना आया, जो तुरंत चार्ट बस्टर बन गया। इसके बाद साल 2000 में फिल्म धड़कन आई। इसके गाने दूल्हे का सेहरा सुहाना लगता है आज भी शादियों में खूब बजाए जाते हैं।
1999 की फ़िल्म कच्चे धागे में नुसरत साहब की आवाज़ में आया गाना खाली दिल नहीं ने भी खूब सुर्खियाँ बटोरी। महान गायक नुसरत फतेह अली खान का निधन 16 अगस्त उन्नीस सौ सत्तानवे को लंदन में हुआ। उनकी कई कव्वाली, दिल गलती कर बैठा है, मेरे रश्के कमर, सोचता हूँ, तुम्हें दिल लगी भूल जानी पड़ेगी, ये जो हल्का हल्का सुरूर है, काली काली जुल्फों के फंदे न डालो, तुम एक गोरख धंधा हो, छाप तिलक सब छीनी रे, हुस्न जाना की तारीफ़ मुमकिन नहीं, सांसों की माला पे आज भी संगीत प्रेमियों को बेहद पसंद है। इसके अलावा भी नुसरत फतेह अली खान ने कई कव्वाली और गाने गाए, जिसके दुनिया भर में कद्रदान हैं।